नमस्कार दोस्तों, Aditya Electronics Works में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक बीस तीस IC वाला किट है। तो इसमें हम बीस तीस IC के जगह बीस पचास IC डाल करके और इस सर्किट को चालू करने वाले हैं। तो देखना है हमें बीस पचास IC डालने के बाद ये किट कैसा काम करता है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकन दबा करके ऑल में सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं होम थिएटर वाला बीस तीस IC वाला किट यहाँ पे अवेलेबल है और यहाँ पे बूफर वाला IC ख़राब हो चुका है। तो सबसे पहले हम IC को चेक करेंगे, उसके बाद इसी में हम बीस तीस वाले IC को निकाल करके और बीस पचास वाला IC इस पर डालेंगे। तो आइए दोस्तों मैं इस पर लाइन दे करके और आप लोग को मीटर से चेक करा देता हूँ। IC ख़राब होने पर उसका आउटपुट पिन से वोल्टेज निकलने लगेगा, यानी वोल्टेज आ रहा है, कुछ वैल्यू आप बता रहा है, तो आपका IC ख़राब हो चुका है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों तीन पॉइंट तीन वोल्ट ये आउटपुट कर रहा है, जबकि IC का आउटपुट पिन में ज़ीरो वोल्ट रहना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे और भी पिन को हम चेक करके देख ले रहे हैं। उसके साथ ही साथ हम हमें और IC में भी चेक कर लेनी है कि कहीं और आगे अभी कोई IC तो ख़राब नहीं है। तो ये हम दूसरा IC चेक कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों हम तीसरे IC को भी चेक कर लेंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं, यहाँ पे भी आउटपुट पिन में कोई वोल्ट नहीं बता रहा है। अब दोस्तों इसे हम वापस से इस IC को निकालेंगे और इस पर हम दूसरी IC डाल देंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे हाथ में है tda2050 ic। ये देखिए कैमरा में अच्छा से कैप्चर नहीं हो पा रहा है, फिर भी नंबर दिख जा रहा है TDA बीस पचास। तो दोस्तों बीस तीस और बीस पचास IC दोनों का सर्किट सेम रहता है। आप उसे बीस तीस के जगह बीस पचास भी लगा सकते हैं और बीस पचास वाले सर्किट पे आप बीस तीस को भी यूज कर सकते हैं। बस फ़र्क इतना होता है कि बीस पचास IC का वाट थोड़ा ज़्यादा होता है और बीस तीस IC में आउटपुट वाट कम होती है। अगर जैसे बीस तीस IC हमारा बीस से पच्चीस वाट आउटपुट दे रही है तो बीस पचास IC में हमारा कम से कम तीस से पैंतीस वाट आउटपुट मिलेगा। तो दोस्तों इससे हमारी बूफर थोड़ा सी ज़्यादा दमदार बजेगी। और दोस्तों इसके साथ साथ हमारी स्पीकर की कैबिनेट भी सही होनी चाहिए, नहीं तो उससे भी आवाज़ क्लियर नहीं आती है। दोस्तों हमें IC को निकालते समय ध्यान रखना है, जैसे ट्रैक गर्म हो जाती है और ब्रश से रगड़ने पर ट्रैक कहीं उचड़ ना जाए, इसलिए थोड़ा संभाल के ही IC को निकाला जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने IC को निकाल दिया है, ख़राब वाली IC को। अब इसे हमें साइड रख के और यहाँ पे नई बीस पचास वाली IC हम लगाने वाले हैं। ये देखिए तो इस IC को हम अब इसी सर्किट पे लगा देंगे और इस पर हम चेक करके भी दिखाएंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और होम थिएटर वायरिंग में कहीं किसी को कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके कह सकते हैं, मैं उसके कमेंट पर वीडियो बनाने का ज़रूर प्रयास करूंगा और उसके कमेंट को रिप्लाई भी करता हूं। दोस्तों यहाँ पे IC को लगाने के बाद नट और बोल्ट को अच्छे से टाइट करके कसना है, नहीं तो अगर ढीला रहेगा तो वो हीट सिंक के साथ उसका हीट एब्जॉर्ब नहीं होगा और वो IC फिर से ख़राब हो सकता है। इसलिए हीट सिंक के साथ उसे टाइट अच्छे से करें। दोस्तों यहाँ पे ब्रश से अच्छे से ट्रैक को साफ़ कर लें ताकि इधर उधर से कोई ट्रैक सट ना जाए और फिर से शॉर्टिंग का भी शिकायत ना आएगा। दोस्तों यहाँ पे अगर ट्रैक आपस में सट जाती है तो किट शॉर्ट हो सकता है, इससे फिर दिक्कत आ सकती है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, कैमरा में क्लियर आ रहा होगा तो हमने यहाँ पे देखिए बीच वाला IC 2030 है और ये साइड वाला IC 2050 है। इस पे हमने बूफर वाली IC को 2050 IC में कन्वर्ट कर दिया है, इस पे 2050 IC लगा दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे IC का जो सप्लाई आउटपुट था वो भी चेक कर लिया जाए एक बार। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने तीनों IC पे एक एक करके चेक कर रहा हूँ। तो ये देखिए आउटपुट पिन पे ज़ीरो वोल्ट बता रहा है, यानी कोई आउटपुट वोल्टेज सप्लाई नहीं है और ये IC बिल्कुल सही हो चुका है, किट भी सही है। यहाँ पे अब मैं और पिन में लगा कर दिखता हूँ जिसका जो वैल्यू है वो दे रही है। अब यहाँ पे मैं दूसरे वाले IC पे मीटर का प्राउड लेके जाता हूँ तो इस पे भी आउटपुट पिन पे ज़ीरो वोल्ट बता रही है और इस पे भी ज़ीरो वोल्ट बता रही है। आइए दोस्तों इसकी साउंड टेस्टिंग भी कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं अभी सैटेलाइट स्पीकर नहीं बजा रहा हूँ, इसलिए केवल इससे बूफर वाली ही आवाज़ आएगी। तो चलिए दोस्तों आप इसके आवाज़ को भी अच्छे से सुन लीजिए, मैं वॉल्यूम को ऊपर कर रहा हूँ।
S Music Production.